दोस्तों, अगर आप पहली बार इस चैनल पर आए हैं तो ज़रूर इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और दबाइए इस बेल आइकन को, जिससे आने वाली सभी लेटेस्ट वीडियो की इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाए।
नमस्कार साथियों, और देखिए हिंदी वाले जो दस सवाल मैंने आपको दिए थे उसमें एक रिस्पांस आया है आई थिंक अर्चना का, तो उनको बधाई पहले तो। और देखिए पहला सवाल था कि भाई वह लड़का मुझे घूर रहा था वाक्य में वह जो है बोल्ड में लिखा हुआ है वो क्या है? तो सिंपल सी बात है, ये सर्वनाम का शब्द है, आप सबको पता प्रोनाउन है। कौन सा सर्वनाम है अगर पूछा जाता तो क्या उत्तर होता? तो उसमें होता ये पुरुषवाचक सर्वनाम है। पुरुषवाचक में कौन सा पुरुषवाचक सर्वनाम अगर पूछा जाता तो हम क्या बोलते हैं? हम बोलते हैं कि ये अन्य पुरुषवाचक सर्वनाम है। लेकिन यहाँ पे ये सर्वनाम है क्या? पहली बात नहीं है। क्या है ये सर्वनाम की जगह? यहाँ पे ये सर्वनामिक विशेषण है। क्यों है? क्योंकि देखो सर्वनाम की परिभाषा क्या है कि वह संज्ञा के स्थान पर आता है या संज्ञा का सब्सटीट्यूट या स्थानापन्न होता है। यहाँ पे वो संज्ञा लड़का भी प्रयुक्त हुई है और लड़का के ठीक पहले क्या आ रहा है? सर्वनाम वाला शब्द आ रहा है। तो ये दिक् सर्वनाम रहा है लेकिन है नहीं। क्यों? क्योंकि संज्ञा भी यहाँ पे आ रही है। तो ऑब्वियस सी बात है कि ये संज्ञा को सूचित कर रहा है या उसकी तरफ संकेत कर रहा है ताकि उसकी पहचान की जा सके। और इस तरीके के जितने भी सार्वनामिक शब्द होते हैं जो संज्ञा के साथ जुड़ के आते हैं और संज्ञा को पहचानने में मदद करते हैं या उसकी विशेषता बतलाते हैं, उनको हम क्या कहते हैं? सार्वनामिक विशेषण कहते हैं। ठीक है, इसमें से कुछ होते हैं जो कि संज्ञा के दूर होने का एहसास कराते हैं, कुछ होते हैं जो संज्ञा के पास होने का एहसास कराते हैं। अब जैसे अगर यही यह लड़का होता तो ऐसा लगता है कि जो बोल रहा है उसके नज़दीक खड़ा है वो लड़का, इसलिए वो क्या बोल रहा है? यह लड़का। यहाँ पे ये क्या बोल रहा है? वह लड़का, इसका मतलब कि वो उससे दूर है। तो हम इसको कह सकते हैं कि भाई दूरी सूचक या दूरी बोधक जो है सर्वनामिक विशेषण ये है। ठीक, दूसरा प्रश्न देखिए, तुम मेरे लिए क्या लाए हो। अब इसमें प्रश्न क्या था? क्या, क्या को हमें पहचानना था कि ये कौन से स्थिति में है, पद स्थिति इसकी क्या है, इसका रूप क्या है। तो देखिए क्या ऑब्वियस सी बात है कि प्रश्नवाचक शब्द तो है ही, उसमें तो कोई डाउट नहीं है। यहाँ पे जब ये पूछा गया तो क्या ये सर्वनाम है क्या, तो हम कहेंगे बिल्कुल है। सर्वनाम में कौन सा सर्वनाम है? प्रश्नवाचक सर्वनाम, यानी कि ऐसे प्रश्नवाचक शब्द जो संज्ञा के स्थान पर प्रयुक्त किए जाते हैं इंट्रोगेटिव सेंटेंसेस में या प्रश्नवाचक वाक्यों में, उनको हम क्या कहते हैं? उनको हम कहते हैं प्रश्नवाचक सर्वनाम। आप सबको पता होगा कि सर्वनाम को मुख्यतः छह भागों में बांटा जाता है। पुरुषवाचक सर्वनाम, दूसरा होता है आपका निजवाचक सर्वनाम, तीसरा हो जाता है आपका निश्चयवाचक सर्वनाम, चौथा हो जाता है अनिश्चयवाचक सर्वनाम, पांचवा हो जाता है आपका प्रश्नवाचक सर्वनाम और एक हो जाता है आपका संबंधवाचक सर्वनाम। तो उनमें से ये क्या है? प्रश्नवाचक सर्वनाम है। ठीक, बाकी की चर्चा जहां जहां प्रश्न में वो आएगा उसके हिसाब से हम करते जाएंगे। जो पाठ संसर्ग उपागम है या समवाय उपागम है उसके हिसाब से जब जहां जो प्रयोग में आएगा उस विषय के बारे में ग्रामर के उस वहीं पे चर्चा हम करते चलेंगे। अभी सिर्फ के क्या है पूछा हुआ है तो हम क्या के बारे में प्रश्नवाचक सर्वनाम समझ के चल रहे हैं। चलिए तीसरा प्रश्न देखिए, लखनऊ आगरा एक्सप्रेस वे की सड़कें बहुत चिकनी है, बहुत चिकनी है। अब यहाँ पे आप सबको पता है कि भाई चिकनी शब्द हो गया क्या, एक तरीके से गुणवाचक विशेषण हो गया। अब यहाँ पे बहुत पूछा हुआ है, अब बहुत जो है वो विशेषण नहीं है। ठीक, क्यों नहीं है विशेषण? क्योंकि ये सड़कों के बारे में तो नहीं है, बहुत सड़कें तो नहीं कह रहा है। ये क्या कह रहा है कि जो भी सड़कें हैं, एक हो बहुत हो, वो कैसी हैं? चिकनी है, लेकिन चिकनी कैसी है? बहुत या कम चिकनी? तो बहुत चिकनी है। यानी यह शब्द जो है चिकनी शब्द की डिग्री बता रहा है, चिकना होने की डिग्री बता रहा है कि ज़्यादा कम, थोड़ा अधिक, है ना। तो ऐसे जितने भी शब्द होते हैं, बहुत, कम, थोड़े, अधिक या अत्यधिक, ये सब क्या कहलाएंगे? अगर वो विशेषण के पूर्व में आते हैं या विशेषण का के साथ जुड़कर आते हैं तो उनको हम क्या कहते हैं? प्रविशेषण कहते हैं। तो अगर कोई भी शब्द जो विशेषण की या क्रिया विशेषण की यानी कि एडजेक्टिव की या एडवर्ब की विशेषता बतलाता है, हिंदी में उसको हम क्या कहते हैं? प्रविशेषण कहते हैं। तो यहाँ पे बहुत क्या हो जाएगा? प्रविशेषण। अगला देखिए, हमें क्लास नहीं बल्कि कक्षा कहना चाहिए। ठीक, तब यहाँ पे हम, मैंने पूछा आपसे कि बल्कि कौन सा शब्द होगा, तो ऑब्वियसली आपको पता है कि जिसे इंग्लिश में आप कंजंक्शंस पढ़ते हो ना, जो शब्दों को और वाक्यों को जोड़ने का काम करते हैं, ऐसे शब्दों को हम हिंदी में क्या कहते हैं? योजक शब्द कहते हैं, और या तो इनको हम क्या कहते हैं? समुच्चय बोधक शब्द कह देते हैं। ये अविकारी प्रकृति के शब्द होते हैं, अव्यय होते हैं, इनमें लिंग, वचन और कारक से कोई प्रभाव उत्पन्न नहीं होता या कोई विकार उत्पन्न नहीं होता, ये ज्यों के त्यों रहते हैं, बदलते नहीं हैं। क्यों? क्योंकि अविकारी होते हैं। कितने अविकारी शब्द होते हैं आप सबको पता होगा, ऑब्वियसली बात है। क्रिया विशेषण हो गए मुख्य रूप से जितने भी हैं, उसके बाद आपका समुच्चय बोधक शब्द हो गया, संबंध बोधक यानी कि प्रेपोजिशंस हो गए, ठीक है, इंटरजेक्शंस यानी कि निपात शब्द हो गए, विस्मयादि बोधक यानी कि एक्सक्लेमेटरी वर्ड्स जो होते हैं वो भी आ जाएंगे इसके अंदर। क्लियर हुआ? तो मुख्य रूप से अगर हम देखें तो ये सबके सब जो हैं वो अविकारी शब्दों की श्रेणी में ही आते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे ये जो बल्कि पूछा हुआ है वो क्या कहलाएगा? वो एक अविकारी शब्द है। उसके अतिरिक्त अगर पूछा जाए तो कौन सा अविकारी है, तो हम क्या कहेंगे? समुच्चय बोधक है। समुच्चय बोधक कौन से शब्द होते हैं? वे शब्द होते हैं जो किसी उपवाक्य को, वाक्य को या शब्दों को आपस में जोड़ने का कार्य करते हैं। ठीक, बल्कि के अलावा किंतु, परंतु, लेकिन, बजाय, है ना, ये सब चीजें और, अथवा, या, ये सब इसमें प्रयुक्त हो सकते हैं। इसलिए, क्योंकि, चूंकि, हालांकि, ये सब इसमें आ सकते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। वाह, आज क्रिसमस है। बिल्कुल ऐसा, आप सबको क्रिसमस की बधाई भी हो। और इसी प्रश्न के बहाने मैंने आपको क्रिसमस की बधाई भी देने का सोचा हुआ था, इसलिए प्रश्न बना था। और इसमें वाह इस्तेमाल हुआ, तो वाह आज क्रिसमस है, अगर पूरे वाक्य को हम पहचानने की कोशिश करें, इसको मैंने हाईलाइट नहीं किया था क्योंकि पूरा वाक्य ही आपको बताना था क्या है ये, वाक्यों के प्रकार का प्रश्न हो गया एक तरीके से। तो हम बोलेंगे कि ये क्या है, एक तरीके से विस्मयादि बोधक वाक्य है। और वाह को अगर पूछा जाए तो हम क्या बोलेंगे, वाह को, वाह को हम बोलेंगे कि ये विस्मय बोधक शब्द है। विस्मय कौन से प्रकार का विस्मय है, ये आश्चर्य सूचित तो कर रहा है, लेकिन कौन से प्रकार का आश्चर्य, तो ये हर्ष बोधक है। वाह, आह, जैसे वाह हो गया, इंग्लिश में आप ब्रावो बोलते हो, है ना, आहा, ये सब क्या होते हैं, शाबाश, ये सब क्या होते हैं, कहीं ना कहीं हर्ष सूचक या खुशी बोधक, विस्मयादि बोधक शब्द होते हैं। तो देखो अगर पूरा वाक्य पूछेगा तो विस्मयादि बोधक वाक्य है, यानी एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस है। अगर वाह शब्द पूछेगा तो इसको हम क्या कहेंगे, इसको हम कहेंगे बेसिकली विस्मयादि बोधक शब्द, कौन सा वाला, तो हर्ष बोधक, जो प्रसन्नता की सूचना देता है। ठीक, और इसके आगे जो चिन्ह है उसको क्या कहते हैं, उसको हम कहते हैं संबोधन कारक का चिन्ह, है ना। तो कहीं ना कहीं वो संबोधन कारक का चिन्ह होता है, एक्सक्लेमेशन साइन बोलते हैं इसको, है ना। छह देखिए, दर्द के आलम कम हो जाते, मैं और तुम घर हम हो जाते। ये किसी फिल्म का गीत ही है, एक्सपोज का I think, हिमेश रेशमिया के ऊपर फिल्माया गया है, उन्होंने गाया भी होगा, मालूम नहीं मुझे। तो जो भी हो, इसमें मैंने पूछा था मैं और तुम क्या है, तो इसमें मैं और तुम दोनों ही सर्वनाम है, आप सबको पता है। अब इसमें से दोनों ही पुरुषवाचक सर्वनाम है, ये भी पता है। अब आपको पता है कि पुरुषवाचक सर्वनाम तीन प्रकार के होते हैं। एक होता है हिंदी में अगर हम देखें तो क्रम कैसे चलेगा, पहला होगा अन्य पुरुषवाचक यानी प्रथम पुरुषवाचक भी कह देते हैं उसको, ठीक। जैसे अगर हम इसको संस्कृत के अगर हम मान लीजिए रूप के रूप में देखें तो प्रथम जो पुरुषवाचक होते हैं सर्वनाम, उनको हम क्या कहते हैं, जैसे वहाँ पे देखेंगे सह तौ ते, यानी वह, वे दोनों और वे सब। जो उसके बीच में बाद में आता है वो क्या होता है, मध्यम पुरुषवाचक। वहाँ पे क्या होता है, त्वम युवाम यूयम, यानी कि तुम, तुम दोनों और तुम सब। और फिर तीसरा क्या होता है, उत्तम पुरुषवाचक। उसमें क्या आता है, अहम आवाम वयम, यानी मैं, मैं, हम दोनों और हम सब। तो कायदे से देखा जाए तो मैं किसमें आएगा, तीसरे में, यानी कि उत्तम पुरुषवाचक में, ठीक। तुम किसमें आएगा, वो आ जाएगा मध्यम पुरुषवाचक में, तुम युवाम यूएम वाले में, एक वचन में है, है ना। तो मैं क्या हो जाएगा, पुरुषवाचक सर्वनाम, पुरुषवाचक में कौन सा वाला, तो हम कहेंगे उत्तम पुरुषवाचक। तुम क्या हो जाएगा, पुरुषवाचक सर्वनाम कौन सा वाला, तो हम कहेंगे मध्यम पुरुषवाचक। इसका सामान्य सा सिद्धांत है, जब वक्ता अपने लिए, वक्ता या लेखक अपने लिए सर्वनाम यूज करेगा संज्ञा की जगह, तो वो हो जाएगा आपका उत्तम पुरुषवाचक, क्योंकि हम सब लोग ऐसे लोग हैं जो खुद को उत्तम मानते हैं, बाकियों को अपने से कम मानते हैं। ये गलत बात है वैसे, ठीक, लेकिन हम ऐसा ही मानते हैं, तो ये ध्यान रखना है। जो हम अपने लिए यूज करेंगे तो हम उत्तम पुरुषवाचक सर्वनाम का यूज करेंगे, और सामने जो बैठा हुआ है अब उसको एकदम नीचे तो गिरा नहीं सकते क्योंकि सामने ही बैठा हुआ है, सुन रहा है। तो जो श्रोता है, जो पाठक है, उसके लिए जब वक्ता इस्तेमाल करेगा सर्वनामों का, तो वो तुम, आप, यही सब कह के तो बात करेगा, वो हो जाता है मध्यम पुरुषवाचक। और बच गया तीसरा जो यहाँ पे है ही नहीं हमारे आपके बीच में, लेकिन बात उसके बारे में हम कर रहे हैं, तो उसको हम अन्य पुरुषवाचक बोल देते हैं, ठीक। इंग्लिश में इसी को आप जो है फर्स्ट सेकंड थर्ड पर्सन के हिसाब से पढ़ते हो, वहाँ पे उत्तम पुरुषवाचक को फर्स्ट कहते हैं, सेकंड दोनों में सेम ही है, मध्यम पुरुषवाचक कह देते हैं हिंदी में। थर्ड में थोड़ा गड़बड़ है, यहाँ पे हम तीसरी में पढ़ तो उत्तम को रहे हैं, लेकिन <clears throat> वहाँ पे जो है उसको हम फर्स्ट में पढ़ रहे हैं, ठीक है ना। तो ये ध्यान रखना है आपको। सातवां देखिए, मित्र की शत्रुता और शत्रु की मित्रता दोनों खतरनाक है, एकदम सही बात है, खतरनाक तो है ही। अब पूछा क्या हुआ है, मित्र क्या शब्द हुआ, तो मित्र ऑब्वियसली बात है कि जातिवाचक संज्ञा का शब्द है, है ना, संज्ञा है, संज्ञा में कौन सी संज्ञा है, तो जातिवाचक संज्ञा है, क्योंकि कई मित्र होते हैं, हम सबके लिए मित्र का प्रयोग कर सकते हैं। तो जो समूह के लिए प्रयुक्त हो, जाति के लिए प्रयुक्त हो संज्ञा शब्द, उसको कहते हैं जातिवाचक संज्ञा। अब मित्रता, तो इसी जातिवाचक संज्ञा में ता प्रत्यय जोड़ दिया तो बन गया मित्रता, जो कि क्या बन गई, भाववाचक संज्ञा बन गई, ठीक। तो मित्र क्या है, जातिवाचक संज्ञा का शब्द है। मित्रता क्या है, भाववाचक संज्ञा का शब्द है। किससे बनी है, जातिवाचक संज्ञा से। क्या जोड़कर बनी है, प्रत्यय। कौन सा प्रत्यय, ता प्रत्यय, ठीक। खतरनाक भी पूछा हुआ इसी वाक्य में क्या है, तो खतरनाक क्या है, खतरनाक जो है विशेषण है। किसके लिए विशेषण है ये, मित्र की शत्रुता के लिए और शत्रु की मित्रता के लिए। इसका एक और आयाम बनता है प्रश्न का, देखिए यही वाक्य देता, पूछता है इसमें विशेष्य और विशेषण बताओ, तो हमारे लिए विशेषण क्या हो जाता है, खतरनाक। विशेष्य क्या हो जाता, मित्र की शत्रुता और शत्रु की मित्रता, ये दोनों यहाँ पे क्या हो जाते हैं, विशेष्य हो जाते हैं, क्योंकि ये दोनों के लिए इस्तेमाल हो रही है। बात समझ आ गई आपको। तो इसके कई रूप हो सकते हैं, मैं सारे लगभग डिस्कस करने की कोशिश कर रहा हूँ। तो अगर विशेषण विशेष्य पूछता तो विशेष्य हो जाता मित्र की शत्रुता या शत्रु की मित्रता, कायदे से कहें तो शत्रुता और मित्रता, ठीक है, ये हो जाते विशेष यानी संज्ञा शब्द हो जाते भाववाचक वाले, ठीक है। और खतरनाक क्या हो जाता है? खतरनाक हो जाता है विशेषण, एकदम क्लियर हो जाएगा ये, खतरनाक क्या हो जाएगा? विशेषण, है ना। और वैसे पूछा जाए तो मित्र क्या है? पुरुष एक तरीके से जातिवाचक संज्ञा शब्द, मित्रता क्या है? उसी से भाववाचक संज्ञा शब्द बना है, ता प्रत्यय जोड़ के सेम अप्लाई हो रहा है शत्रु और शत्रुता में भी। आठ नंबर देखिए वाक्य, जनवरी में मुझे तो तुम भूल ही जाओगे, ऐसा कुछ नहीं है, ये तो मैंने सिर्फ आपको आ, वाक्य थोड़ा रिलेवेंट लगे लाइफ से इसलिए बना दिया था, आप लोग मुझे भूलोगे नहीं ऐसा मुझे पूरा भरोसा है, और अगर भूल भी गए तो मैं तुम्हें भूलने नहीं दूंगा, है ना, याद आता रहूँगा, काम करूँगा, मतलब लगातार आप लोगों से संपर्क में रहूँगा पढ़ाई लिखाई के बारे में। चलिए, तो जनवरी में मुझे तो तुम भूल ही जाओगे, इसमें पूछा मैंने क्या था, जनवरी और तो। अब जनवरी आपको पता है कि महीनों के नाम, दिनों के नाम, वर्ष का नाम, या हम कहें पर्वत, पहाड़, नदी, पठार, झील, सबका नाम, तालाब का नाम, इमारतों का नाम, पुस्तकों का नाम, इन सबको हम क्या मान लेते हैं, व्यक्तिवाचक संज्ञा, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगी, जनवरी यहाँ पे व्यक्तिवाचक संज्ञा के अंदर आ जाएगी, जिसको आप इंग्लिश में प्रॉपर नाउन कहते हैं। तो पूछा हुआ है तो तो क्या है, अविकारी शब्द है। अविकारी में कौन सा वाला है, तो निपात शब्द है। इंग्लिश में क्या कहते हैं, इंटरजेक्शंस कहते हैं। और क्या होते हैं निपात शब्द, जैसे कई तरह के होते हैं, मुख्य रूप से जैसे भी, तो, तक, इनको हम ले सकते हैं इसमें, वैसे और भी होते हैं उनको भी हम देख सकते हैं। क्लियर हुआ। नौ नंबर देखिए, अलविदा हो गए देखते देखते, इसके पहले का गीत आप सबको याद आ ही गया होगा, जो भी रहा हो, है ना। तो यहाँ पे हमें क्या ध्यान रखना है, देखते देखते, तो निश्चित रूप से ये अगर हम अगर मतलब पदीय वर्गीकरण देखें तो हम कहीं ना कहीं इसको मान सकते हैं क्रिया विशेषण, क्योंकि अलविदा होने की विशेषता बतला रहा है, क्रिया की विशेषता बतला रहा है देखते देखते। अगर इसको युग्म शब्द के रूप में पूछा जाए तो हम ये भी कह सकते हैं कि भाई देखते देखते युग्म शब्द है, कौन सा वाला युग्म शब्द है पूछा जाए तो हम कहेंगे कि ये द्विरुक्त या पुनरुक्त युग्म शब्द है। यानी जब एक ही शब्द जोड़े में आ जाए दो बार तो उसको कह देते हैं द्विरुक्त या पुनरुक्त युग्म शब्द, ठीक। तो युग्म शब्द के नजरिए से ये द्विरुक्त या पुनरुक्त युग्म शब्द है। अगर हम पदीय वर्गीकरण देखें व्याकरणिक आधार पे तो हम कहेंगे ये क्रिया विशेषण है। क्रिया विशेषण क्या होता है, अविकारी या अव्यय होता है, पहले भी हमने चर्चा की थी। कौन सा वाला क्रिया विशेषण अगर पूछता मान लीजिए तो हम क्या कहते हैं, रीतिवाचक, रीतिवाचक क्रिया विशेषण है, ठीक है ना, क्योंकि तरीका बतला रहा है अलविदा होने का कि अलविदा कैसे हुआ, तो देखते देखते हो गया, ठीक है। तो ये रीतिवाचक क्रिया विशेषण है। I think इतना काफी है। अगला देखिए, और युग्म शब्द आपको बताया मैंने, ये पुनरुक्त युग्म शब्द है। और युग्म शब्द होते हैं चार प्रकार के मुख्य रूप से। एक तो यही वाला हो गया पुनरुक्त या द्विरुक्त, एक होता है सार्थक युग्म शब्द जिसमें कि दोनों अर्थ मीनिंगफुल, दोनों शब्द मीनिंगफुल होते हैं, अर्थपूर्ण होते हैं, जैसे भोजन पानी, जैसे पढ़ना लिखना, है ना, पठन पाठन, इस तरीके के। एक होता है सार्थक निरर्थक जिसमें पहला अर्थपूर्ण होता है, दूसरा सिर्फ और सिर्फ उसके साथ जोड़े में इस्तेमाल किया जाता है, उसका कोई अलग से विशेष अर्थ नहीं होता, जैसे कि चाय वाय, है ना, नाश्ता वास्ता, गप्पे शप्पे, ठीक, इस तरीके से। अगला देखते हैं, और एक चौथा जो होता है युग्म शब्द, उसको कहते हैं निरर्थक युग्म शब्द, यानी उसमें दोनों ही शब्द इंडिविजुअली यानी व्यक्तिगत रूप से, विशिष्ट रूप से निरर्थक होते हैं, लेकिन एक साथ जोड़कर एक अर्थ का अनुभव कराते हैं, अर्थ का बोध कराते हैं, जैसे अनाप शनाप, अंट शंट, ऊल जलूल, ये सारे शब्द, ठीक, हक्का बक्का। अब देखिए दस नंबर, आप उत्तर बताकर फिर पढ़ना। अब ऑब्वियसली इसमें पूछा था बताकर क्या है, तो क्रिया है, कौन सी क्रिया है, पूर्वकालिक क्रिया कहेंगे इसको। जब एक क्रिया समाप्त हो जाए उसके बाद दूसरी क्रिया के प्रारंभ होने की सूचना मिले किसी वाक्य में, तो जो क्रिया समाप्त हो रही है जिसके बाद दूसरी क्रिया प्रारंभ होने की बात की जा रही है, तो वो पहली क्रिया जो समाप्त हो रही है उसको क्या कहते हैं, पूर्वकालिक क्रिया कहते हैं। क्रिया के कई भेद हैं, नाम धातु क्रिया भी है, सकर्मक क्रिया भी है, अकर्मक क्रिया भी है, द्विकर्मक क्रिया भी होती है, संयुक्त क्रिया भी होती है, प्रेरणार्थक क्रिया भी होती है, ठीक, सहायक क्रिया, मुख्य क्रिया तो आप जानते ही हैं। तो इन पे भी ऐसे ही प्रश्न बना के मैं आपको जब दूंगा तो संदर्भानुसार चर्चा करूंगा। अब आप मुझे बताइए कि ये पॉडकास्ट कैसा लगा आपको, अगर ठीक लगा तो इस तरीके के प्रयास मैं लगातार जारी रखूंगा। Thank you so much.